हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका MIND EXAM के यूट्यूब चैनल पर। जी हां दोस्तों, जो भी हमने आपके लिए Delhi police driver भर्ती 2022 के EXAM के लिए स्पेशल सीरीज शुरू की है, उसी की दोस्तों ये सत्रहवीं क्लास होने वाली है। और दोस्तों इस सीरीज में हम आपको टॉप 2100 प्लस क्वेश्चन है वो ड्राइवर संबंधित EXAM तक करवाने वाले हैं और सबसे बेहतरीन क्वेश्चन डेली बेसिस पे दोस्तों हम आपके लिए इस सीरीज में लेके आते हैं। वही दोस्तों जो 50 क्वेश्चन आपके ड्राइवर संबंधित आपके EXAM में पूछे जाएंगे दोस्तों, इसी सीरीज में से आपको मैक्सिमम क्वेश्चन भी मिलने वाले हैं। वही दोस्तों इस वीडियो की साथ ही इन सभी क्वेश्चन की अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे MIND EXAM की एप्लीकेशन का लिंक प्रोवाइड करवा दिया है, उसको दोस्तों डाउनलोड करके अभी दोस्तों आप सभी वीडियो पिछले एक साथ देख सकते हैं। साथ दोस्तों हर वीडियो की आप पर्टिकुलर पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये दोस्तों हमारे एप्लीकेशन में आपको फ्री क्लासेस के ऑप्शन में सभी क्लासेज मिलने वाली है। इसके साथ ही आपको पीडीएफ भी वहां अवेलेबल है, वहां से दोस्तों आप एक साथ सारी पीडीएफ देख सकते हैं। साथ दोस्तों डेली क्विज के ऑप्शन में आप हमारे एप्लीकेशन पर है वो क्विज भी फ्री में दे सकते हैं। वही दोस्तों इस वीडियो की डेली बेसिस पर नोटिफिकेशन पाने के लिए अभी आप चैनल को सब्सक्राइब करके जो पास में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें, ताकि दोस्तों जैसे हम वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। साथ ही वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिए, ताकि दोस्तों ये सीरीज हम आपके लिए फ्री में EXAM तक लाते रहें। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं और दोस्तों सबसे पहले आपका बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि दोस्तों MIND EXAM चैनल को यूट्यूब पर दो साल आपके कंप्लीट हो चुके हैं। इसी अवसर पर दोस्तों हम आपके लिए सबसे बेहतरीन ऑफर लेके आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे बेहतरीन ऑफर लेके आ चुके हैं। जो भी दोस्तों ड्राइवर के अभ्यर्थी हैं, जो Delhi police driver भर्ती EXAM की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए दोस्तों ये ऑफर सबसे स्पेशल रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप Delhi police driver का बैच लेना चाहते हैं, जी हाँ दोस्तों सिर्फ और सिर्फ जो ड्राइवर के आपके 50 क्वेश्चन आने वाले हैं उसके लिए दोस्तों बैच लेना चाहते हैं, तो सिर्फ और सिर्फ आपका जो बैच है वो अभी 299, जी हाँ दोस्तों ठीक से सुनेगा, 299 में मिलने वाला है। वही दोस्तों अगर आप सभी सब्जेक्ट का, जिसमें जीके, मैथ, रीजनिंग, साथ दोस्तों जो ड्राइवर के 50 क्वेश्चनों का साथ में बैच लेना चाहते हैं, तो दोस्तों इस बैच की आपका अभी प्राइस रहने वाली है 449। जी हाँ दोस्तों, ये आपकी वैलिडिटी रहने वाली है 5 फरवरी 2022 तक। जी हाँ दोस्तों, इस बैच को अगर आप खरीदते हैं और दोस्तों इस बैच में एनरोल करते हैं 5 फरवरी रात 12 बजे तक, तो दोस्तों ये बैच की आपकी जो फीस है वो काफ़ी कम रहने वाली है। और दोस्तों बैच की हम आपको खासियत बता दें तो दोस्तों जो ड्राइवर संबंधित आपके 50 क्वेश्चन होंगे इस आपके बैच में कंप्लीट करवाया जाएगा। इसके साथ दोस्तों हर क्लास के साथ आपको पीडीएफ नोट्स भी मिलने वाले हैं। सबसे बेहतरीन तैयारी दोस्तों आपको करवाई जाएगी।
सर दोस्तों ऑल सब्जेक्ट में सभी सब्जेक्ट की आपको क्लासेस मिलने वाली है, सबसे बेहतरीन फैकल्टी रहने वाली है। इसके अलावा दोस्तों हर चीज़ आपको जीरो टू एडवांस पढ़ाई जाएगी। लगातार दोस्तों अभ्यर्थी बोलते रहते हैं कि सर हमें डिस्काउंट दिया जाए, तो दोस्तों ये डिस्काउंट अभी आपको दे दिया गया है। पाँच फरवरी रात बारह बजे तक दोस्तों ये डिस्काउंट वैलिड रहेगा। उसके बाद दोस्तों बिल्कुल भी आप मत बोलिएगा कि सर हमें डिस्काउंट दें। तो दोस्तों अभी आप पाँच फरवरी 2022 से पहले पहले, जी हाँ दोस्तों उससे पहले पहले इस बैच में, इन दोनों बैच में इसके साथ ही दोस्तों अगर आप सिर्फ और सिर्फ जीके, मैथ और रीजनिंग का बैच लेना चाहते हैं तो दोस्तों वो बैच आपका सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपये में रहने वाला है। परंतु दोस्तों इसकी वैलिडिटी भी आपकी पाँच फरवरी तक ही रहेगी। तो दोस्तों देरी किस बात की, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे MIND EXAM की एप्लीकेशन का लिंक दिया गया है, उसको दोस्तों अभी डाउनलोड कीजिए और पेड क्लासेस पेड कोर्स के ऑप्शन में जाके दोस्तों इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। साथ दोस्तों इस बैच संबंधित किसी भी जानकारी के लिए इस नंबर पर दोस्तों आप हमें कॉल करके भी दोस्तों अभी जानकारी ले सकते हैं। परंतु फिर बता दें इस कोर्स की साथ दोस्तों इस ऑफर की वैलिडिटी पाँच फरवरी दो हज़ार बाईस तक ही रहने वाली है। और दोस्तों व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए भी इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप मैसेज में अपना नाम साथ ही Delhi Police Driver आपको लेके भेज देना है। तो आज के पहले क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं, भारी वाहनों के लिए किसे प्राथमिकता दी जाती है। जी हाँ दोस्तों हम आपको बता दें कि आज के दोस्तों जो भी क्वेश्चन रहने वाले हैं वो आपके टायर संबंधित रहने वाले हैं। आपके EXAM में निश्चित तौर पर एक ना एक क्वेश्चन है वो टायर संबंधित पूछा ही जाएगा। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन रहेगा, भारी वाहनों के लिए किसे प्राथमिकता दी जाती है, ढलित पहिए के और दोस्तों गड़े हुए पहिए को, ए और बी दोनों, या ये दोस्तों इनमें से कोई नहीं। जी हाँ दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहने वाला है, भारी वाहनों के लिए आपके गड़े हुए पहिए को प्राथमिकता दी जाती है। इस क्वेश्चन की दोस्तों डिस्क्रिप्शन की हम बात कर लेते हैं, डिटेल से हम बात करें, भारी वाहनों के लिए गड़े हुए पहिए को प्राथमिकता दी जाती है। ऑटोमोबाइल में पहिए और टायरों का अध्ययन अत्यंत आपका महत्वपूर्ण होता है। इंजन के बिना आपका स्टील को खींचा जा सकता है, परंतु दोस्तों पहिए के बिना तो आपका वैसा ही आपकी संभव नहीं है। टायर सहित पहिए का काम गाड़ी का बाहर उठाना, झटकों को सहन करना, साथ दोस्तों स्टीयरिंग नियंत्रण के लिए सहायता करना होता है। आज के दोस्तों अगले क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं, यदि किसी कार के आपके टायर में हवा का दाब कम हो तो क्या परिणाम होगा। जी हाँ दोस्तों किसी भी कार के टायर में हवा का दाब कम होगा तो दोस्तों क्या इसमें से कंडीशन रहने वाली है। पहला ऑप्शन है यात्रियों के आराम में कमी, ऑप्शन बी रहने वाला है ईंधन की अधिक खपत, ऑप्शन सी रहने वाला है टायर अधिक घिसेगा, ऑप्शन डी रहने वाला है गाड़ी के चलाने की असुविधा। जी हाँ दोस्तों सबसे बड़ा चीज़ होने वाला है कि ईंधन की खपत दोस्तों ज़्यादा रहने वाली है अगर आपके टायर में हवा कम है या दोस्तों हवा का दाब है वो कम है। इस क्वेश्चन की दोस्तों डिटेल से बात करें तो यदि किसी टायर के हवा टायर में हवा का दाब कम होगा तो दोस्तों ईंधन की खपत आपकी अधिक होने वाली है, टायर भी दोस्तों खराब हो सकता है।
वही दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहिए में रिम तथा प्रेस किसके द्वारा जुड़े होते हैं? तार द्वारा, रिवेट द्वारा, वेल्डिंग द्वारा, बी और सी द्वारा। जी हाँ दोस्तों, रिवेट द्वारा या वेल्डिंग द्वारा दोनों ऑप्शन इसके लिए करेक्ट रह सकते हैं। और दोस्तों बात करें तो दोस्तों इसकी डिस्क्रिप्शन की, तो पहिए में रिम तथा प्रेस आपके रिवेट द्वारा तथा वेल्डिंग द्वारा जुड़े होते हैं। अगले दोस्तों क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं, कार बस ट्रैक्टर में कौन सा व्हील लगाया जाता है? जी हाँ दोस्तों, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कार बस ट्रैक्टर में कौन सा व्हील लगाया जाता है? Disc wheel, wire spoke wheel, ये दोनों या इनमें से कोई नहीं। जी हाँ दोस्तों, कार बस ट्रैक्टर में आपका डिस्क व्हील है वो लगाया जाता है। डिस्क व्हील इस प्रकार के पहिए में रिम तथा जेस की वी स्टील की डिस्क होती है, दोनों रिवेट या वेल्डिंग द्वारा जुड़े होते हैं। स्पोक का कार्य डिस्क करती है। पूरी व्हील आपकी असेंबली बोल्ट द्वारा ड्रम से कसी होती है। डिस्क में कुछ छेद भी होते हैं जिसे होकर ब्रेक पर हवा लगती है। रिम के एक छेद में ट्यूब का वॉल्व लगा होता है। इस प्रकार का पहिया सरल और सस्ता और मजबूत होता है। ये कार, बस, ट्रैक्टर, ट्रक इत्यादि में भारी वाहनों में लगाया जाता है। अगले दोस्तों क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं, किस प्रकार के पहिए में रिम और हब आधे आधे भाग में होते हैं? जी हाँ दोस्तों, पहला ऑप्शन है आपका डिस्क व्हील, ऑप्शन बी है वायर स्पोक व्हील, ऑप्शन सी है आपकी स्प्लिट व्हील, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। और दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा स्प्लिट व्हील। जी हाँ दोस्तों, स्प्लिट व्हील आपका है वो पहिए में रिम और हब आधे आधे भाग में होते हैं। इस क्वेश्चन की दोस्तों डिटेल से हम बात कर लेते हैं। स्प्लिट व्हील इस प्रकार के पहिए और रिम बोल्ट द्वारा दोनों भागों में जुड़े रहते हैं। हब और रिम दोनों बीच के कई स्पोक लगे होते हैं। इस प्रकार के पहिए का मुख्य लाभ यह है कि रिम में रिम के दोनों भागों को खोलकर टायर आसानी से उतारा जा सकता है। बड़े आकार के पहिए जिनका व्यास आपका डेढ़ दो मीटर का होता है, स्प्लिट बनाए जाते हैं। और दोस्तों कोर्स लेना बिल्कुल भी मत भूलेगा, सबसे बेहतरीन ड्राइवर का कोर्स रहने वाला है। और दोस्तों अभी EXAM के लिए टाइम है, परंतु अभी से दोस्तों इस EXAM की आप तैयारी करेंगे, क्योंकि दोस्तों इस बार एसएससी EXAM रहने वाला है और दोस्तों पेपर का लेवल बहुत ही अच्छा आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों हमारा जो भी आपका कोर्स का पैटर्न रहने वाला है वो एसएससी के नए पैटर्न के अनुसार दोस्तों सारी चीज़ें आपको पढ़ाई जाएगी, बताई जाएगी। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में MIND EXAM की एप्लीकेशन का लिंक दिया गया है, उसको दोस्तों अभी आप डाउनलोड कर लीजिए। और दोस्तों इस जो ऑफर आपका 5 फरवरी 2022 तक रहने वाला है उसका फायदा आप उठा सकते हैं। और दोस्तों बेस संबंधित किसी भी जानकारी के लिए इस नंबर पर दोस्तों अभी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। वही दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। रिम में एक वॉल्व लगा रहता है जिसके द्वारा किया जाता है, हवा भरी जाती है, साफ किया जाता है, दोनों काम किए जाते हैं या इनमें से कोई नहीं। जी हाँ दोस्तों, आपको अच्छे से पता होगा कि रिम में जो भी वॉल्व लगा होता है उसे दोस्तों हवा भरी जाती है।
अगले दोस्तों क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। आज का जो अगला क्वेश्चन रहने वाला है हमारा, टायर का वह भाग जो सड़क पर घूमता है वो क्या कहलाता है? जी हाँ दोस्तों, टायर का वह भाग जो सड़क पर घूमता है वो क्या कहलाता है? ड्रीम, ट्रीम, ट्रीड, बिड या इनमें से कोई नहीं। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन आपका बी रहने वाला है, ट्रीड वो है वो भाग कहलाता है दोस्तों आपका सड़क पर घूमता है। वही दोस्तों इस क्वेश्चन की डिटेल से हम बात कर लेते हैं, क्योंकि दोस्तों इससे आपके एक से दो क्वेश्चन आपका जो भी डिटेल आंसर हम आपको बता रहे हैं उससे आपके बनने वाले हैं। टायर ट्रीड, टायर के ऊपर की आपकी परिधि पर जो सड़क से सटकर चलता है ट्रीड बनाए जाते हैं। ये आपके ट्रीड सड़क को पकड़कर ग्रिप करके चलते हैं। खास तौर में से आपके रेत या कीचड़ में इनके पहिए आपकी स्लिप नहीं होते हैं। पहिए विभिन्न पर सॉरी आपके विभिन्न गाड़ियों के पहियों पर विभिन्न प्रकार के ट्रीड बनाए जाते हैं। छोटे टायर पर आपके छोटे तथा दोस्तों बड़े टायरों पर आपके बड़े ट्रीड होते हैं। ट्रैक्टर के पिछले टायरों के ट्रीड जो काफ़ी बड़े होते हैं, आपने देखा होगा कि दोस्तों जो बड़े बड़े आपके हिस्से होते हैं, जो कटिंग होती है, उनको दोस्तों ट्रीड बोला जाता है तथा खास डिजाइन के होते हैं। ट्रीड बनाने के लिए खास प्रकार के आपके सिंथेटिक रबर का प्रयोग भी दोस्तों किया जाता है। वही दोस्तों अगर अगले क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं, अधिक प्लाई रेटिना का होना टायर के लिए क्या सूचित करता है? जी हाँ दोस्तों, अधिक प्लाई रेटिना का होना टायर के लिए क्या सूचित करता है? दोस्तों शॉर्ट फॉर्म में अगर बात करें तो अधिक पीआर होने का दोस्तों आपका जो भी टायर का अधिक पीआर है तो दोस्तों वो किस चीज़ को सूचित करता है? दोस्तों ऑप्शन ए रहने वाला है अधिक मुलायम, ऑप्शन बी रहने वाला है अधिक कठोर, ऑप्शन सी रहने वाला है अधिक चिकना और दोस्तों ऑप्शन डी रहने वाला है इनमें से कोई नहीं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके टायर का पीआर ज़्यादा है यानी प्लाई रेटिंग ज़्यादा है तो दोस्तों वो अधिक आपका कठोर है। और दोस्तों इस क्वेश्चन की हम डिटेल से बात करें तो दोस्तों अधिक प्लाई रेटिंग का होना टायर के लिए अधिक कठोर होने की सूचित करता है। टायर की संरचना दो प्रकार की होती है, क्रॉस प्लाई टायर और रेडियल प्लाई टायर। और दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करें जो हमने आपको बताया है कि 10 पीआर का अर्थ है। जी हाँ दोस्तों, किसी टायर को अगर रेटिंग देते हैं कि 10 पीआर का ये टायर है तो दोस्तों उसका अर्थ क्या है? टायर में 10 प्लाई की ताकत है, कंपनी के नंबर को बताता है, ये प्रदेश को सूचित करता है या इनमें से कोई नहीं। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन ए आपका करेक्ट होने वाला है कि 10 पीआर का अर्थ है कि टायर में 10 प्लाई का की ताकत है। और दोस्तों इस क्वेश्चन की हम डिटेल से बात करें तो दोस्तों प्रत्येक टायर का साइज उस पर लिखा होता है कि माना किसी टायर का साइज आपका 8.25 into two zero into one zero P R है तो दोस्तों इस पर अलग अलग चीज़ें आपकी लिखी जाती है और दोस्तों इसका अलग अलग मतलब वो देखने को मिलता है। और दोस्तों जो भी हमारे कोर्स में क्लास हुई तो दोस्तों हमने सेपरेट बेसिस पर टायर की क्लास ली है, जिसमें एक एक टायर का जो भी फीचर है टायर के बारे में हमने आपको जानकारी दी है। और दोस्तों अगले क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं, टायर और रिम के बीच में ट्यूब रहता है। जी हाँ दोस्तों, टायर और रिम के बीच में ट्यूब रहता है, बंद खुला, किसी भी बंद किसी भी खुला। और दोस्तों इनमें से ऑप्शन डी है, इनमें से कोई नहीं। जी हाँ दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहने वाला है बंद। जी हाँ दोस्तों, टायर और रिम के बीच में ट्यूब रहता है दोस्तों, बंद ही रहता है। और टायर और रिम के बीच आपका ट्यूब बंद होता है, ट्यूब में भी सारी हवा भरी जाती है और इसी प्रकार आपकी गाड़ी का संपूर्ण लोड है वो सहन करता है। और दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करें उससे पहले हम आपको बता दें कि अगर दोस्तों जो भी 50 क्वेश्चन आपके ड्राइवर संबंधित आने वाले हैं उसके दोस्तों अगर घर बैठे बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं और दोस्तों इस बार सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो दोस्तों हम आपके लिए Delhi police driver स्पेशल दोस्तों बुक भी लेके आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, इस बुक में 50 क्वेश्चन संबंधित आपका कंप्लीट सिलेबस कवर किया गया है। इसी के साथ दोस्तों 2100 प्लस क्वेश्चन रहने वाले हैं और दोस्तों 43 प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, यानी हर प्रैक्टिस सेट में आपको 50 क्वेश्चन मिलेंगे तो 2150 क्वेश्चन मिलने वाले हैं। और सबसे बेहतरीन दोस्तों ये बुक रहने वाली है। अगर बुक को आज ही आप अपने घर मंगवाना चाहते हैं दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक को मंगवाने के लिंक हमने प्रोवाइड करवा दी है। इसके अलावा दोस्तों Flipkart और Amazon से दोस्तों Delhi police driver best book अगर आप सर्च करेंगे तो इस कवर पेज वाली बुक को दोस्तों ऑर्डर करके आज ही आप अपने घर मंगवा सकते हैं। बुक संबंधित किसी भी जानकारी के लिए इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। अगले दोस्तों क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में टायर के घिसने का क्या कारण है? जी दोस्तों निम्नलिखित में टायर के जल्दी घिसने का क्या कारण है? ऑप्शन ए है आपकी प्रेशर ठीक न होना, ऑप्शन बी है किंगपिन टूट होना, और दोस्तों ऑप्शन सी है गाड़ी का पर अधिक भार होना, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी सत्य हैं। जी हाँ दोस्तों, इसका राइट आंसर डी रहने वाला है। यानी अगर गाड़ी सॉरी आपका जो टायर में प्रेशर कम होगा तो दोस्तों आपका है टायर जल्दी घिसेगा, किंग पिन टूट जाती है तब दोस्तों टायर जल्दी घिसता है, गाड़ी पर अधिक भार होता है तो दोस्तों उसकी वजह से टायर आपका जल्दी घिस जाता है। अगर दोस्तों अगले क्वेश्चन की हम बात करें, मोटर गाड़ियों की संख्या किस आधार पर की जाती है? जी हाँ दोस्तों, मोटर गाड़ियों की संख्या किस आधार पर की जाती है? दोस्तों इस क्वेश्चन की हम करेक्ट की बात करें दोस्तों ये क्वेश्चन ऐसे रहने वाला है, मोटर गाड़ियों की पहियों की संख्या किस आधार पर होती है? जी हाँ दोस्तों, आपकी मोटर गाड़ी के भार के हिसाब से, मोटर गाड़ी के बनावट के हिसाब से, या दोस्तों मोटर गाड़ी के आपके प्रयोग की स्थिति के आधार पर, या दोस्तों इनमें से कोई नहीं। जी हाँ दोस्तों, इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो दोस्तों जो आपके बड़े ट्रैक होते हैं जिनमें दोस्तों आपके दो अक्सल से ज़्यादा अक्सल होते हैं, उनमें दोस्तों आपके टायर भी आपको ज़्यादा देखने को मिलते हैं और दोस्तों उनके बाहर के आधार पर ही दोस्तों उसमें पहिए आपको देखने को मिलते हैं। इस क्वेश्चन की दोस्तों डिटेल से हम बात करें, मोटर गाड़ी में पहियों की संख्या भार के आधार पर की जाती है। हल्के गाड़ियों में हल्के तथा कम पहिए प्रयोग में किए जाते हैं तथा दोस्तों भारी गाड़ियों में अधिक पहियों का प्रयोग है वो किया जाता है। अगले दोस्तों क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। अगला आज का हमारा क्वेश्चन रहने वाला है, टायर में ग्रेड का पर का आधार क्या होता है? जी हाँ दोस्तों, अगर टायर को अलग अलग ग्रेड दी जाती है उसका क्या आधार रखा जाता है? भार, चाल, प्रयोग की स्थिति या उपरोक्त सभी सत्य है। जी हाँ दोस्तों, करेक्ट आंसर आपका रहने वाला है ऑप्शन डी है। दोस्तों उपरोक्त सभी आपके है सही रहने वाला है। जो भी आपकी एक टायर की ग्रेड होती है उसके भार के सहन करने के आधार पर, उसकी चाल के आधार पर, उसकी प्रयोग की स्थिति के आधार पर दोस्तों उसको ग्रेड है वो दी जाती है। अगले दोस्तों क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं, टायर बनाने के लिए प्रयोग में करते हैं। जी हाँ दोस्तों, जो टायर बनाया जाता है उसके लिए प्रयोग में किया जाता है रबर, सूत, तार या उपरोक्त सभी। जी हाँ दोस्तों, इस क्वेश्चन की हम राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन डी राइट आंसर रहने वाला है। और दोस्तों इसमें आपका टायर बनाने के लिए रबर, सूत और तार है वो प्रयोग में किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों डिटेल से इस क्वेश्चन की हम बात करें, टायर बनाने के लिए सूत सॉरी आपकी रबर, सूत तथा तार का प्रयोग किया जाता है। क्रॉस प्लाई टायरों की मजबूती प्रदान करने के लिए धागों की विभिन्न परतों जो आपकी क्रॉस दिशा में लगाई जाती है। साइड बॉक्स सख्त होती है तथा दोस्तों ट्रेड कम स्टेबल होती है। आपके रेडियल टायरों में प्राय दो भाग होते हैं, पहला प्लाई जो आपके रेडियल दिशा में लगी होती है, रेडियल टायर के अंदर एक प्लाई और दोस्तों वह भी एक तरफ होती है और इसके साथ एक स्टील बेल्ट लगाए प्लाई पर आपका लगाने होने के कारण टायर की साइड बॉक्स में अधिक और लचक हो जाती है। अगले दोस्तों क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन रहने वाला है, टायर की बाहरी गोलाई कहलाती है। जी हाँ दोस्तों, जो टायर की बाहरी गोलाई होती है वो कहलाती है ट्रेड, रिम, वायर फ्रेम या प्लाई। जी हाँ दोस्तों, वो ट्रेड कहलाती है। जैसे कि हमने आपको बताया था कि ये टायर है उस पर उबड़ खाबड़ चीज़ें आपको देखने को मिलती है, वो दोस्तों आपकी ट्रेड ही कहलाती है। और दोस्तों व्हीकल के हिसाब से, व्हीकल के वजन के हिसाब से दोस्तों ट्रेड आपकी डिसाइड होती है। भाई दोस्तों अगर बात करें तो इस क्वेश्चन की डिटेल से हम बात करें, टायर की बाहरी गोलाई ट्रेड कहलाती है। ट्रेड टायर की ऊपरी परत पर होती है जो सड़क पर सट कर चलती है। ट्रेड सड़क को पकड़कर ग्रिप करके चलती है, खास तौर पर रेत में या कीचड़ में पहिए स्लिप ना हो। वही दोस्तों ये आज के हमारे पंद्रह क्वेश्चन थे, टॉप पंद्रह क्वेश्चन थे। दोस्तों स्पेशली हमने जो भी आपके टायर संबंधित क्वेश्चन थे उनको इंक्लूड किया है और दोस्तों लगातार सबसे बेहतरीन क्वेश्चन हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को एक से दो ग्रुप में आप एटलीस्ट वो शेयर जरूर कीजिएगा। और दोस्तों ये जो हम आपके लिए ऑफर लेके आए हैं इसका फ़ायदा उठाना बिल्कुल भी मत भूलेगा। पाँच जनवरी के बाद दोस्तों ये मत भूलेगा कि सर हमें आप है कोई भी डिस्काउंट दीजिए, अभी आपको डिस्काउंट मिल रहा है तो दोस्तों देरी किस बात की। अभी दोस्तों MIND EXAM की एप्लीकेशन को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उसको डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से डाउनलोड करके। दोस्तों जो भी ड्राइवर का बैच रहने वाला है जिसमें 50 क्वेश्चन का आपका जो भी आएंगे उसका कंप्लीट सिलेबस करवाया जाएगा, उसको सिर्फ और सिर्फ 299 में आप ले सकते हैं। वही दोस्तों ऑल सब्जेक्ट के लिए आपको 449 है वो पे करना है। दोस्तों इसकी वैलिडिटी आपकी EXAM तक रहने वाले, परंतु ऑफर आपका 5 फरवरी 2022 तक ही रहेगा, रात 12 बजे तक रहेगा। और दोस्तों बैच संबंधित किसी भी जानकारी के लिए इस नंबर पर दोस्तों आप हमें कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और कंप्लीट जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।